नमस्तार दोस्तों, हमारी यूटिब चेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है वैसे तो दुनिया में एक से बढ़कर एक हिट और स्फिट फिट फीमल बॉडि बॉडि बिल्डर्स है आज हम आपको एक ऐसी ही ब्यूटिफुल फीमल बॉडि बॉडि बिल्डर के बारे में बताने जा रही है यह फीमल बॉडि बॉडि बिल्डर एक प्रोफेशनल फीमल बॉडि बॉडि बॉडर है फिटनेस की दुनिया में इनका काफी ज़ादा नाम है हर एक female bodybuilder को इन से motivation मिलता है और हर कोई इनके जैसी body भी बनाना चाहता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आयते से like पर share करना बिल्कुल न भूले इस female bodybuilder का नाम Eleonora Doberina है Eleonora का वजन कम करने के लिए उन्होंने काफी ज़ादा कड़ी मेनतों ट्रेनिंग करी इसके बाद उन्होंने अपना 2012 में पहली बार मंच पर competition खेला और उस पर पहले स्थान पर आई Eleonora का जनम 1981 में हुआ है Eleonora की हाइप 5.6 इंच है और इनका वजन competition के दरान 57 kg और competition off season में 61 kg रहता है Eleonora एक professional bodybuilder है इनको अपनी पिता की मृत्यू के बाद उनके fitness journey में काफी ज़ादा बदलावा है उन्हें काफी सारी कटी नहीं का सामना करना पड़ा इसके अलावा वह अपना देश शोड के एक नए देश में चली गई जहां उन्हें काफी सारी problems को face करना पड़ा और उन्होंने हार नहीं मानी इसकी वज़ा से उनकी fitness पर भी काफी असर पड़ा और एक समय ऐसा आ गया था जब Eleonora का weight दुगना हो गया था इसलिए उन्होंने यह सोचा के वह अपनी fitness को दुबारा से हसिल करेंगी और उन्होंने ठीक वैसा ही किया Eleonora एक WBFF pro athlete बनने के साथ साथ IFB pro पत्योगी भी रह चुकी है Eleonora ने अपने आपको हमेशा से fit और बढ़िया बनाने के लिए पैदल यात्राएं भी की है और एरबी classes में भी काफी time तक काम किया है Eleonora के कुस competition के list इस प्रकार है Eleonora 2015 में IFBB में पहले स्थान पर आई इसके साथ ही OPA and CBFF pro में भी वह athlete रह चुकी है 2018 में IFBB Miss Olympia में सोलरे स्थान पर आई 2017 में IFBB Miss Olympia में 9 स्थान पर आई इसके बाद 2016 में IFBB One Cover Pro में तूसरे स्थान पर आई 2016 में ही IFBB B Tronto Pro में 5 स्थान पर आई तो हमारी यह Body Builder आपको कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा आने वाली नेक्स्ट वीडियो में हम Eleonora के बारे में और जानकारी देंगे प्लीज हमें कमेंट करके बताईए के आपको अगली वीडियो में और क्या क्या जानकारी चाहिए थैंक्स पर वाचिंग